17 मैं साल 1498 इस वी को वर्तमान केरल राज के कालिकर तट पर समुद्र के रास्ते कुछ नाविकों ने कदम रखा जिसके बाद मानो हमारे देश भारत की तकदीर ही बतल गई और इसकी कहानी कुछ अलग ढंक से ही लिखी जाने लगी दोस्तों ये वो दिन था जब यूरोपियन समुद्री नाविक एवं खोच करता वास्को डिगामा ने भारत की खोच की थी अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि भारत का इतिहास तो हजारून साल पुराना है सदियों से यहाँ पर जनपद, मौर्या सामराज, गुपता सामराज और दिल्ली सल्तनत के आधी राजाओं ने यहाँ पर राज किया था तो फिर कोई कैसे भारत की खोज 1498 इस भी में कर सकता है तो दोस्तों आपको बता दे भारत में सदियों से जितने भी आक्रम्रकारी जैसे सिकंदर, मंगोल आदे आते थे तो वो हमेशा भारत को पश्मी एशिया से जोडने वाले मशूर रास्ते खैबर दर्रा से होकर आते थे लेकिन 17 मैं 1498 को आसको डिगामा ने समुद्र के रास्ते योरप से भारत के केरल राज के कालिकट तक पहुँचकर एक समुद्री रास्ता ठून निकाला था जिसे ही वास्तव में भारत की खोज माना जाता है दोस्तों आपको बता दें उस समय भारत अपनी क्रिशी उत्पादों के लिए बहुत ही जादा मशूर हुआ करता था शिशकर मसालों जैसे की काली मिर, चेलाईची, दालचीनी आदी के लिए बहुत प्रसिद था जिस कारण उस समय भारत के साथ व्यापार करने के लिए योरप तथा अरप के देशों के बीच होड़ लगी रहती थी लेकिन उस वक्त एशिया के प्रमुक्तेशूं जैसे भारत, चीन, मियामार आदी के साथ व्यापार केवल स्थली मार्ग से ही होता था जिसे सिर्फ मुसलिम शासक एवं व्यापारी ही इस्तिमाल किया करते थे और मुसलिम शासक उस मार्ग से योरोपीयों को व्यापार नहीं करने देते थे लेकिन जब योरोपीय लोग भारत में आने के बारे में और यहां की दौलत के बारे में सुनते थे तो वे भारत पहुचने के लिए और भी उत्से खोजाते थे इसलिए वे अपार मार्क की समस्या को खत्म करने के लिए कई यूरोपिये देशों ने यूरप और भारत के मध्ध एक समुद्री मार्क खोजने का प्रयत्न शुरू कर दिया मगर कई सालों के प्रयासों के बाद भी कोई सफल नहीं हो सका क्योंकि उस समय यूरोप में समुद्र को लेकर तरह तरह की अफ़ाएं उड़ते रहती थी जैसे कि कई लोगों का मानना था अगर समुद्र में नाव को बहुत दूर तक ले गए तो नाव समुद्र के अंतिम छोर पर जाकर गिर जाएगी इसलिए कुछ नाविक समुद्र में बहुत लंबा सफर नहीं करते थे लेकिन फिर 1960 के दशक में पुर्टगाल के शहर सीन्स में जन्में वासको डिगामा ने भारत का समुद्री मार्ग ढून कर योरप के सामने व्यापार का एक नाया दौर शुरू कर दिया और हमेशा के लिए इतिहास के पन्नों में अपना नाम दर्ज करा लिया कैसे शुरू हुआ था भारत को खोजने का सफर दोस्तों वासको डिगामा का जन्म 1960 के दशक के आसपास ही पुर्टगाल के सिंस में हुआ था उनके पिता एस्टेवा भी एक अच्छे नाविक एवं समुद्री खूच करता थे वासको डिगामा का सारा बच्पन अपने पिता के साथ एक नाविक और यात्रा की माहौल में बीता था फिर संग 1480 में वासको डिगामा ने अपने पिता का नुसरन करते हुए पुर्टगाली नौसी नामें वो शामिल हुए यहीं पर उन्होंने नौचालन का एक एडवांस तरीका और लंबी समुद्री आत्रा करना सीखा फिर उस समय पुर्टगाल के राजा हेनरी जिन्हें हेनरी दा नेविगेटर के नाम से भीजाना जाता था उन्होंने उत्तर और पश्चिम अफ्रीका में कई सफल समुद्री आत्राओं तथा खोजों को आख्थिक सहायता इवं सरक्षन प्रदान किया था जिस वजे से बहुत से नाविक नए नए द्वीपों को ढूनने की कोशिश किया करते थे इसी के चलते 1487 में पुर्दगाल के ही एक प्रसिद खोज करता बार्टोलूम डायस ने अफ्रीका के दक्षनी सिरे तक यात्रा करके ये पता लगा लिया था के हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर एक दूसरे से जोड़े हुए हैं जिसके बाद डिगामा जो समुद्री यात्राओं एरम खोजबीन में गहरी दिलजस्पी रखता था वो जानता था कि यदि हिंद और अटलांटिक महासागर अफ्रीके भूमी के अंत में जोड़ते हैं जहाज में सवार हुआ और अपने छोटे भाई पावलो को सेंट राफिल नामक जहाज का नित्रतु सौंप दिया फिर कुछ दुनों के बाद उनका जहाजी बेडा इस समय के मुरको देश के निकटिस्थित कैनरी दूइप से गुजरते हुए केप वर्दे दूइप समूँ पहुँचा और वहीं तीन अगस तक रुका रहा आपको बता दें वे लोग जहाज पर अपने साथ पत्थरों के स्टंभ लेकर आया करते थे जिसे वे लोग अपने मारक को चिन्हित करने के लिए विभिन महत्पूर पड़ाओं पर स्थापित कर दिया करते थे जिससे कि उन्हें वापसी का रास्ता मालूम हो सके वासको डिगामा ने गिनी की खाड़ी की तेज समुद्री धाराओं से बचने के लिए अटलांटिक महासागर में एक लंबा चक्का लगाया और फिर केप आफ कुड होग के रे दौरे के लिए पूफ की ओर एक मोड ले लिया ये भारत के खोज में उनकी पहली प्रमुक्स अफलता थी फिर साथ नवंबर कौन का बेड़ा आज के दक्षन अफरीका में स्थेथ सेंट हेलेना बे में पहुँचा उस समय सेंट हेलेना बे का मौसम बहुत खराब था वहां बहुत तेज हवा और समुदरी लहरें चल रही थी जिस वज़े से वासको डिगामा का दल अगले 22 नवंबर तक आगे नहीं बढ़ सकता था लेकिन फिर भी कुछ दिनों बाद मौसम अच्छा होने पर उन्होंने यात्रा करना शुरू कर दिया और वे Cape of Good Hope पहुँच गए जहां पहुँच कर उन्होंने इस जगह का अच्छे से दौरा किया दोस्तों आपको बता दें जब वासको डिगामा Cape of Good Hope नामक स्थान पर पहुँचे तो तभी उन्होंने महसूस किया कि उसका भारत तक मार खोजने का सपना हकीकत में तबदील हो सकता है और फिर मार को चिन्हित करने के लिए पहले के भाती वहाँ एक पत्थर का स्तंभ स्थापित किया और फिर आगे की यात्रा की तयारी करने लगे Cape of Good Hope के आगे की यात्रा उन्होंने 8 दिसंबर को शुरू की थी और क्रिस्मस आने तक वे दक्षन अफ्रीका के नटाल तट पर पहुँच गए अलग अलग नदियों को भीतर और बाहर से पार करते हुए डिगामा का बेड़ा धीरे धीरे मुजाम्बिक की ओर पहुँचना शुरू हुआ इस बीच वे लगभग एक महीने तक कहीं पर रुके और जहाजों के मरमती का काम किया फिर 2 मार्च 1498 को डिगामा का बेड़ा मुजाम्बिक दूइप पर पहुँच गया जब डिगामा अपने दल के साथ मुजाम्बिक की धर्ती पर उत्रा और वहां के निवासियों से मिला तो उन्हें लगा कि ये पुर्टगाली जहाजी भी उन्हीं की तरह मुसल्मान है इसलिए उन लोगों ने उनकी खुब मदद की डिगामा का मुजाम्बिक में पड़ाव डालना काफी हुपयोगी सिद्ध हुआ वहां उसे समुद्र के किनारे, बंदरगाह पर, सोने, चांदी तथा मसालों से भरे हुए चार-पांच जहाज दिखाई दी उसकी मुलाकात ऐसे स्थानी लोगों से भी हुई जो कभी-कभी भारती समुद्री तटों की यात्रा करते थे इससे वासको डिगामा को पूरा विश्वास हो गया कि वो उचित दिशा की ओर आगे बढ़ रहा था उसे उस दिशा को समझनी में भी मदद मिली जिधर अब उसे आगे बढ़ना था फिर साथ अप्रेल 1498 को उनका बेड़ा मुंबासा में प्रवेश कर गया तथा यात्रा के एक और महत्मू ठहराओ मुंबासा के ही मालिंदी में लंगर डाल दिया मालिंदी में डिगामा की मुलाकात कांजी मालम नामा के एक ऐसे गुजराती नाविक से हुई जो भारत के दक्षन पश्यम तटके कालिकट जानी का माग जानता था उस गुजराती नाविक के महत्म को देखते हुए डिगामा ने उसे भी माग दशक की रूप में अपनी बेड़े में ले लिया और फिर अगले 20 दिन तक लगातार हिंद महासागर में चलने के बाद डिगामा को धीरे धीरे भारत के घाट और पहार दिखने लगे फिर 17 मई 1498 को भारत के दक्षिन पश्चिम में इस्थित कालिकट के बंदरगाह पर जहाँ पहुँचा कालिकट में इस्थानी राजनाई को द्वारा वासकुडिगामा का काफी अच्छी तरह से स्वागत किया गया वो यहाँ लगभग अगले तीन महीने तक रहा और भारत के बारे में बहुत सारी महत पूर्ण जानकारियां कठा करता रहा दोस्तों वासकुडिगामा के भारत आने और उसके काली कट में उतरने के बाद भी कई यसी घटनाए हुई जिसके बारे में अभी भी लोगों में सहमती नहीं हो पाई है लेकिन हम अपनी किसी और वीडियो में उसके भारतियों के साथ किये गए जुल्म और अत्यचार पर अलग से वीडियो बनाएंगे इस वीडियो में हम सिर्फ उसकी यात्रा पर वीडियो बना रहे हैं दोस्तों यहां तीन महीने रहने के बाद वासको डिगामा दो साल से अधिक समय की यात्रा करते हुए 18 सितंबर को पना लिस्बन लोट आया इस दोरान उसने लगभग 38,600 किलिमीटर की यात्रा की थी और दोस्तों आपको बता दें किस लंबी साहसिक यात्रा में उसके कुल 170 साथी थे जिसमें से 116 की यात्रा के दौरान मृत्ति हो गई थी वासको डिगामा की सुपलब्धी से पृतगाल के राजा बहुत खुश हुए थे था उन्होंने उसे दूसरी बार फिर से 1502 में भारत की यात्रा पर भेजा था इतिहासकारों का मानना है जब डिगामा विभिन प्रकार के भारती मसालों और रेशम के साथ अपने देश पृतगाल लोटा तो उसने केवल मसाला बेजकर ही यात्रा पर खर्श किये गए पैसों से चार गुना जादा पैसे कमा लिये थे दोस्तों फिर 1524 में वासको डिगामा की मृत्तिव काली कट में ही तब हो गई जब वो अपनी तीसरी यात्रा पर भारत आया हुआ था और कई इतिहासकारों के मुताबिक उसकी मृत्तिव का कारण मले रिया था दोस्तों जब डिगामा ने योरप और भारत की बीच का समुद्री मार खोज लिया था तब डिगामा का नाम पूरे योरप में बहुत मैशूर हो गया था और उसकी उस साहसे क्यात्रा की चर्चा सभी योरोपिय देशों में होने लगी थी तथा धीरे धीरे अन्य देशों ने भी उसी खोजे गए रास्ते से अपने अभियान भारत भीजने शुरू कर दिये थे जिस वज़े से पूर्टगालियों के बाज डश, डेनिश, ब्रिटिश और फ्रांसे से भी भारत आना शुरू हो गए थे उसके बाद आगे के तशक में भारत में जो भी हुआ वह हम अच्छे से जानते हैं कि कैसे भारत इन यूरोपी देशों की कॉलोनी बन गया दोस्तों आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक आप हमारे चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब ज़रूर करें और आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं नीचे कॉमेंट सेक्षन में आकर बताएं देखने के लिए शुक्रिया